Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे exercise 9.9 का। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हम देख चुके हैं, फर्स्ट और सेकंड। अगर आपने वो नहीं देखा है तो पहले आप प्लीज़ वो देख लीजिए, उसमें हमने बेसिक भी बताया है, फॉर्मूले भी बताए हैं, कैसे उनको याद कर लेंगे। अब यहाँ पे देखते हैं हम, ये integration of under root six x minus x square d x, ये जो फॉर्म है अपने को क्लियरली नजर आ रही है, क्या है भाई, अंडर रूट के नीचे क्वाड्रेटिक फॉर्म है। तो अंडर रूट के नीचे क्वाड्रेटिक फॉर्म dx अगर ऐसा आए तो आपको क्या करना है, देखो बाय कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड इसको सोल्व करेंगे। तो कैसे करेंगे, देखो I is equal to integration of, सबसे पहले तो ये जो माइनस आपको नजर आ रहा है, ऐसा हमने पहले भी बताया है क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, पीछे जब क्वेश्चन किए dx अपॉन नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ रही थी, है ना। तो ऐसे ही यहाँ पे कर लेना है, माइनस को कॉमन ले लेंगे, कहाँ बाहर नहीं, यहीं पे ले लेना है, अंडर रूट के अंदर रहेगा ये। अब यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस का हो जाएगा और सिक्स एक्स माइनस का हो जाएगा। ये ब्रैकेट आपने तब बंद करनी है जब अपना काम कंप्लीट हो जाए। कंप्लीट से मतलब क्या है कि अब हमें देखो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यूनिटी बन गया ना, यहाँ वन है भाई, माइनस को तो हमने बाहर ले लिया। अब एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, सिक्स, सिक्स का हाफ करें तो कितना आएगा, थ्री आएगा। थ्री का स्क्वायर आपने ऐड करना है, थ्री का स्क्वायर इसमें ऐड करेंगे और थ्री का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट करेंगे, और अब कर दे ब्रैकेट को बंद। क्लियर है भाई, अपना काम पूरा होने के बाद यहां पे देखें तो अंडर रूट ऑफ माइनस ये बात करें तो देखो ये या तो फॉर्मूला बनेगा ए प्लस बी की होल स्क्वायर या ए माइनस बी की होल स्क्वायर। हमने पहले भी बताया है ए प्लस बी की होल स्क्वायर बढ़ता है तो a square plus b square plus two a b, और ए माइनस बी की होल स्क्वायर कब बनेगा, a square plus b square minus two a b. यानी कि ये जो दिख रहा है प्लस का और माइनस का, इस पे डिपेंड करेगा कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा या ए माइनस बी का, ये तो दोनों में ही है, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे देखें तो अपने को जो एक्स का कोफिशिएंट है अंदर, यहाँ पे देखना है भाई, यहां नहीं देखना है आपने शुरू में, यहां इसकी बात हो रही है अब, तो इसको आप दूसरे वे में क्या लिख सकते हैं वो हम करेंगे। सिक्स क्या दिख रहा है, नेगेटिव का दिख रहा है, तो फॉर्मूला बनेगा ए माइनस बी की होल स्क्वायर का। ए का काम एक्स कर देगा और बी का काम कौन करेगा, जिसका स्क्वायर आप कर रहे हैं, यानी कि थ्री, इसका होल स्क्वायर हो गया। यहां देखिए तो क्या क्या चीज इससे कवर हो गई, वापिस देख लेते हैं। एक्स स्क्वायर हो गया प्लस का थ्री का स्क्वायर, आप गलती से माइनस को देख के माइनस थ्री के स्क्वायर पे टिक ना कर दें, और plus two a b, sorry minus का है फॉर्मूला, तो क्या आएगा माइनस टू ए बी, तो minus two a b, two a b, तो माइनस का सिक्स एक्स आएगा। क्लियर है, हो गया भाई। तो ये कवर हो गए, ये रह गया, ये माइनस का थ्री स्क्वायर रह गया, ब्रैकेट को कर दे बंद। क्लियर। अब ये जो माइनस अपने को नजर आ रहा है इसको अंदर ले जाओ, आप अंदर लेके जाएं, ये किसके रिस्पेक्ट में चल रहा है ये जरूर लिखना है भाई आपने। इसको अंदर लेके जाएंगे तो ये तो प्लस का बन जाएगा थ्री स्क्वायर और ये माइनस का बन जाएगा एक्स माइनस थ्री का whole square d x. Clear भाई। अब हमने यहाँ फॉर्मूला लगाना है a square minus x square का। हमें पता है देखो हमने सीखा है सिंस अपने को यहाँ पे आप लिख देंगे फॉर्मूला, यहाँ पे आप फॉर्मूला लिख देंगे since integration of under root a square minus x square क्या होता, डी एक्स क्या होता है भाई, एक्स बाई टू और ये सेम, सेम मतलब ये a square minus x square plus, फिर अगर ये ए स्क्वायर प्लस का है तो प्लस का ए स्क्वायर बाई टू आ जाएगा, ये माइनस का होता तो minus a square by two हमने बताए हैं आपको। और यहाँ क्या आएगा देखो a square minus x square under root में आता है तो साइन इनवर्स बनेगा भाई, sine inverse x by a plus c, ये ब्रैकेट बंद। आपने फॉर्मूला साइड में जरूर लिख देना है ताकि क्वेश्चन में बाई चांस कोई मिस्टेक हो जाए तो अपने को एटलीस्ट फॉर्मूले के नंबर मिले भाई, और जितना क्वेश्चन ठीक किया है उसके नंबर मिले। अब यहाँ पे देखें a square minus x square formula लगा दे भाई, क्या आएगा एक्स बाई टू, एक्स का काम एक्स माइनस थ्री कर रहा है बाई टू, फिर अंडर रूट में अंडर रूट ऑफ ये सेम, ये सेम लिखना है ना, ये पूरा सेम, ये पूरा सेम लिखना है तो <clears throat> three square minus x minus three का होल स्क्वायर। देखो अगर हम यहां बात कर लें तो आप इसको लिखने की बजाय आप डायरेक्ट क्या लिख लेंगे, देखो भाई यहां से एक बात समझें आप क्या लिख लेंगे, आप या तो ये लिखें इसको सोल्व करें, दो बातें हैं अपने पास, थोड़ा टाइम खराब करेंगे, इससे बेटर है हम ये भी समझ सकते हैं कि ये कहां से आया है भाई, ये यहीं से तो आया है, ये माइनस भी यहां था और ये पूरा यहां से यहां तक कवर हो रहा है ना, इसमें हो रहा है भाई यहां तक, और ये कहां से आया था, ये यहां से, और ये कहां से शुरू हुआ था, यहां से, यानी कि आप इसको six x minus x square direct लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना, तो यही लिखें। आगे plus a square by two, a का काम थ्री कर रहा है तो थ्री का स्क्वायर यानी कि नाइन हो जाएगा बाई टू, थ्री का स्क्वायर कर दिया भाई मैंने नाइन बाई टू, और फिर sine inverse x by a, x by a मतलब x minus three by three plus c. Clear है यही, और इससे ज्यादा तो क्या करेंगे आप, इतना ही कर सकते थे आप इसको, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। ये था आपका फर्स्ट पार्ट, आप नोट कर लेंगे फ्रेंड्स। अब इसका सेकंड पार्ट देखिए भाई, integration of under root two a x minus x square d x. तो यहाँ भी अपने को क्लियरली यही फॉर्म नजर आ रही है भाई, नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखी है ना, तो जैसे हमने पहला किया वैसे इसको देखना है। क्या कर लेंगे अब, ये जो माइनस में दिख रहा है एक्स स्क्वायर, तो कॉमन ले ले इसको, माइनस को कॉमन ले ले तो यहाँ क्या बच जाएगा, प्लस का एक्स स्क्वायर और ये माइनस का टू ए एक्स हो जाएगा। अब अपने को क्या करना है, अपना काम करने के बाद ही इस ब्रैकेट को बंद करना है। काम से मतलब क्या है, एक्स का कोफिशिएंट जो है इसको नहीं देखना है भाई, इसको देखें आप, ठीक है। एक्स का कोफिशिएंट टू ए दिख रहा है आपको, माइनस प्लस तो बाद में देख लेंगे, ठीक है। एक्स का कोफिशिएंट टू ए दिख रहा है, उसका हाफ क्या आएगा, टू से डिवाइड करेंगे तो ए आ जाएगा, ए का स्क्वायर इसमें ऐड कर देंगे और ए का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। अब कर दे ब्रैकेट को बंद, dx, क्लियर। अब आगे देखो integration of क्या हो जाएगा माइनस, यहाँ पे अगर हम बात कर लें तो फॉर्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा या ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये डिसाइड करेगा। ये जो x का कोफिशिएंट है ये प्लस का है या माइनस का, इसको देखना है, इसको नहीं देखना है। साइन को माइनस का है तो माइनस का है तो ये किसका बनेगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनने वाला है। ए का काम यहाँ x कर देगा, b का काम जिसका स्क्वायर किया है, a का क्या है ना, तो इसकी होल स्क्वायर हो जाएगा। क्या क्या कवर हो गया, x square plus a square और minus two a b minus two a x, ये आ जाएगा, माइनस का ए स्क्वायर रह गया भाई डी एक्स। क्लियर। अब आगे देखें, इस माइनस को आप अंदर लेके जाएं, क्या करें, इस माइनस को अंदर लेके जाएंगे तो अंडर रूट ऑफ ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस का ए स्क्वायर हो जाएगा और ये माइनस का एक्स माइनस ए की whole square d x. Clear है। अब यहां अपने को फॉर्मूला नजर आ रहा है क्लियरली कि a square minus x square under root का फॉर्मूला लगेगा, हमने पहले भी लगाया है अभी। तो क्या हो जाएगा भाई, x by two, x by two मतलब x का काम कौन कर रहा है, x minus a by two, फिर ये पूरा सेम अंडर रूट में, ये पूरा सेम, देखो इस पूरे को सेम लिखें या फिर इस लिख के फिर इसको सोल्व करेंगे, स्टेप बढ़ाएंगे, बहुत ज्यादा बढ़ेंगे, टाइम वेस्ट करेंगे, इससे बेटर है आप एक बात देखो, ये कहां से आया भाई, ये यहां से, ये पूरा यहां से आया, इस अंडर रूट से बाहर कुछ भी नहीं गया ना, इस बात को ध्यान रखें। अगर कुछ बाहर गया है और आपने छोड़ दिया है तो फिर इस चीज को ध्यान में रखना है आपको, फिर तो आप इससे बेटर है इसको ही सोल्व कर लेना। लेकिन यहाँ अंडर रूट से बाहर कुछ भी नहीं गया तो सब कुछ अंडर रूट में ही बढ़ता आया है। तो इस ये कहाँ से आया है, यहीं से आया है पूरा, यहाँ से, यहाँ से लेके माइनस से और यहाँ तक, और ये कहाँ से आया, यहाँ से, और ये यहाँ से शुरू हुआ था, यानी कि आप इसको two a x minus x square लिख सकते हैं कि नहीं, ठीक है, plus a square by two, a square, a का काम ए ही कर रहा है तो a square by two sine inverse x by a, x by x का काम ये कर रहा है और ए का काम ए ही कर रहा है, प्लस सी, यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। ये आप नोट कर लेंगे, ये था आपका सेकंड पार्ट। अब इसका थर्ड पार्ट देखिए भाई, Integration करना है x square minus four x plus two under root of ये डी एक्स का, ठीक है। <clears throat> तो देखिए भाई कैसे करेंगे इसको इंटीग्रेट। अपने पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है अंडर रूट में, तो हमें क्लियरली समझ आना चाहिए अपने को एग्जाम में कि ये फॉर्म बन रही है और क्या करना है इसका। तो हमें सबसे पहले एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट देखना है, यहाँ तो यूनिटी है ऑलरेडी ना, ये माइनस नेगेटिव में है तो माइनस कॉमन लेने की जरूरत भी नहीं है। तो फिर क्या करना है, एक्स का कोएफिशिएंट जो नजर आ रहा है उसका हाफ करके एक्स का कोएफिशिएंट जो है ये पहले एज इट इज लिख लेंगे, फिर एक्स का कोएफिशिएंट क्या है दिख रहा है अपने को, फोर दिख रहा है भाई, है तो माइनस फोर, लेकिन इस माइनस को हम देख लेंगे कि किसका फॉर्मूला बनेगा, वो आगे की बात है। फोर दिख रहा है, फोर का हाफ टू, टू का स्क्वायर आपने ऐड कर देना है और टू का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर देना है। हो गया भाई। अब क्या करेंगे, हमें पता है फॉर्मूला बनेगा या तो ए प्लस बी की होल स्क्वायर या ए माइनस बी की होल स्क्वायर। ये माइनस का साइन अगर दिख रहा है तो माइनस का बनेगा एक्स माइनस जिसका स्क्वायर कर रहे हैं, टू का स्क्वायर बन गया। क्या क्या कवर हो गया, x square plus two square और माइनस दो ए बी आएगा तो माइनस फोर एक्स आ जाएगा, यानी कि ये टू बच गया और माइनस का फोर बच गया, तो माइनस का टू बच जाएगा भाई, माइनस का फोर और प्लस का टू, माइनस का टू बचेगा। क्लियर है, dx। और इसकी अगर बात की जाए फॉर्म में लिखने की, तो हमें पता है फॉर्मूले जो हैं स्टैंडर्ड अपने, वो क्या कहते हैं भाई, इसका होल स्क्वायर माइनस इसको रूट टू का स्क्वायर लिखना पड़ेगा, तभी ये फॉर्म बनेगी x square under root of x square minus a square की फॉर्म बनेगी। अगर ऐसा है तो फॉर्मूला हमने पढ़ा है, सिंस हम लिखेंगे यहाँ integration of x square minus a square d x जो है वो आपने क्या पढ़ा है, एक्स बाई टू, ये सेम अंडर रूट में, under root of x square minus a square, फिर ए स्क्वायर अगर माइनस का है तो माइनस का आएगा, प्लस का है तो प्लस का, यहाँ माइनस का है तो minus a square by two आएगा। फिर लॉग ऑफ मोड में क्या आएगा, मोड में आएगा एक्स प्लस और ये सारा सेम, ये सेम मतलब x square minus a square, mod कर दे बंद प्लस सी, यही क्या होगा इसका फॉर्मूला। यहाँ पे लगाएंगे, यहाँ एक्स का काम कौन कर रहा है, एक्स माइनस टू कर रहा है और ए का काम रूट टू कर रहा है भाई। लगाओ फॉर्मूला तो क्या हो जाएगा, फॉर्मूले के according I is equal to बात करें तो एक्स बाई टू यानी कि x minus two by two लगा दिया, अंडर रूट ऑफ ये सारा सेम। अब एक बात देखो, इसमें से कुछ भी बाहर नहीं गया तो ये सारा सेम, ये कहां से आया होगा, इसको सोल्व करके लिखना पड़ेगा, तो ये यहां से आया, ये यहां से आया और ये यहां से शुरू हुआ था, तो आप यही लिख दें सीधा, यानी कि सोल्व करने के बाद भी यही आने वाला है, प्लस टू। क्लियर भाई। फिर आगे है minus a square by two, तो ए का स्क्वायर यानी कि रूट टू का, रूट टू है ना, ए का काम कौन कर रहा है, रूट टू का स्क्वायर बाई टू। फिर लॉग ऑफ मोड में क्या है, मोड लॉग ऑफ मोड में है एक्स, एक्स का मतलब एक्स माइनस टू, ठीक है, प्लस अंडर रूट ऑफ ये same x square minus a square, x square minus a square ये सेम, तो ये कहां से आया, यहां से, ये यहां से, यहां से शुरू हुआ था, तो यही लिख दें आप x square minus four x plus two plus c. ये क्या हो जाएगा भाई, देखो इस स्क्वायर से ये रूट हट गया, क्या बचा, दो बचा, और दो से दो कट गया, यानी कि क्या आ गया आपका x minus two by two under root of x square minus four x plus two minus ये तो कट गया सब, वन बन गया ना ये, log of x minus two plus under root of x square minus four x plus two plus c, यही क्या हो जाएगा भाई, इसका आंसर हो जाएगा। इसको आप नोट कर लेंगे। अब इसका फोर्थ पार्ट देखिए भाई, integration of under root two x square plus three x plus four d x, quadratic equation आ रही है, वही फॉर्म है। सबसे पहले क्या करना है हमें, बाई कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड करेंगे तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यूनिटी वन होना चाहिए, तो ये टू नहीं दिखना चाहिए, तो हम क्या कर देंगे भाई, टू को हटा देंगे। तो कैसे हटाएंगे, या तो आप ये बोल दें कि टू को कॉमन ले लें, या फिर मैं ये बोल दूं को इसको टू से डिवाइड कर दूं, इस सारे को टू से डिवाइड कर दूं, तो ये टू सबके पास आएगा ना, ठीक है। और डिवाइड करूंगा तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। ये जितना भी सीन हो रहा है ये अंडर रूट के अंदर हो रहा है भाई, ऐसा नहीं है कोई टू ये बाहर है ये अंदर है, ये सारा इसके अंदर ही है। टू से टू कटेगा, बात बैलेंस हो जाएगी। अब आगे देखो, ये जो अंडर रूट है ये इस टू पे भी है और इस पे इन सब पे है, है ना। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो ये रूट टू को कर देता हूं बाहर क्योंकि इसका यूज में नहीं है, और अंडर रूट ऑफ यहां बात करूं तो ये टू इसके नीचे भी है, तो यहाँ अंडर रूट में एक्स स्क्वायर बन जाएगा, ये इसके नीचे है तो ये थ्री बाई टू एक्स बनेगा, और यहाँ दो दूनी चार, दो बन जाएगा डी एक्स। किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है ये भी लिखना है भैया आपने। यहां बात करें तो रूट टू, अब अगला स्टेप क्या है, एक्स का जो कोफिशिएंट है उसका हाफ करके उसका स्क्वायर ऐड करेंगे और उसका स्क्वायर सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, अंडर रूट में x square plus three by two x plus two plus three by four हो जाएगा, उसका स्क्वायर जोड़ देंगे और इसका स्क्वायर हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। कर दिया, क्लियर है। इसका हाफ किया हमने और इसका स्क्वायर जोड़ दिया और इसका स्क्वायर ही सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब क्या करेंगे, हमें फॉर्मूला बनाना है a plus b i minus b का, तो इसका साइन अपने को क्या बता रहा है, फॉर्मूला बनेगा ये वाला, है ना, ये प्लस का टू ए बी आएगा यहाँ, तो ये प्लस का है तो मतलब एक्स ए का काम कर देगा और प्लस बी का काम जिसका स्क्वायर आप कर रहे हैं वो कर देगा। क्या क्या कवर हो गया भाई, x square plus three by four का square plus two a b करेंगे तो थ्री बाई टू एक्स आ जाएगा। क्या बच गया आपका, प्लस का टू बचा, यहाँ पे कर लेता हूं मैं, प्लस का टू बच गया और माइनस का ये थ्री का स्क्वायर यानी कि नाइन बाई फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। अब यहाँ पे अगर आप एलसीएम ले लें तो यहाँ थर्टी टू माइनस नाइन आ गया भाई, तो कितना आ जाएगा आपका ट्वेंटी टू, सॉरी थ्री आ जाएगा भाई, ट्वेंटी थ्री बाई सिक्सटीन, ठीक है। यहाँ क्या बचा, प्लस का twenty three by sixteen, twenty three by sixteen बच गया डी एक्स। क्लियर है, हमने कुछ नहीं बस इन दोनों को सोल्व किया है और लिख दिया है। अब क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे बात करें तो इसको हमें तो फॉर्म बनानी है भाई, हमने फॉर्मूले पढ़े हैं, x square plus a square का बनेगा यहाँ, तो इस पे तो स्क्वायर हो, x plus three by four का होल स्क्वायर प्लस इसको रूट ट्वेंटी थ्री बाई सिक्सटीन को फोर लिख दूं और इस सारे का होल स्क्वायर लिख दे भाई, इसी को एक दूसरे वे में लिख दिया हमने। अब फॉर्मूला बन गया x square plus a square under root वाला, है ना। तो क्या बनेगा, root two as it is. यहाँ पे देखें तो फॉर्मूला क्या कहता है, formula x square plus a square, x by two, x का काम ये कर रहा है तो x plus three by four by two, x by two हो गया। फिर ये सेम अंडर रूट ऑफ ये सारा सेम। अब एक बात ध्यान दें यहाँ पे, यहाँ ये जो सेम लिखेंगे इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यही आने वाला है। देखो इस रूट दो का इससे कोई लेना देना नहीं, ये तो बाहर चल रहा है, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, यहाँ भी है, सब जगह है ना। तो ये इसको सोल्व करेंगे तो भाई वापिस ये आ जाएगा, इसी से तो ये आया था, ये आएगा, इससे ये आएगा पूरा, और इससे ये आएगा। तो यहां तक तो लिख सकते हैं ना आप इसको, तो इसको आप लिख दें x square plus three by two x plus two, लिख दिया भाई। भाई एक्स बाई टू, ये रूट टू ओवरऑल बाहर है तो ब्रैकेट जरूर लगा लें, हो गया एक्स बाई टू, और ये पूरा अंडर रूट चिपकाना है। फिर क्या करना है, अगर ए स्क्वायर प्लस का है तो प्लस का, माइनस का है तो माइनस का, यहाँ प्लस का है ए स्क्वायर तो प्लस का ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब root twenty three by four का whole square, a square by two, two हो गया भाई। फिर log of, log of x, x का काम कौन कर रहा है, x plus three by four कर रहा है भाई, प्लस अंडर रूट में ये पूरा सेम, ये पूरा पूरा सेम चिपकाना है। ये कहां से आया, यहां से, ये कहां से आया पूरा यहां से, और ये यहां से, तो यही लिख देता हूं मैं अंडर रूट में क्या, x square plus three by two x plus two plus c. Clear है। इसको और सिंप्लीफाई करें हम तो यहाँ पे देखते हैं भाई कुछ भी नहीं तो यहाँ वन है, फोर एलसीएम आ जाएगा, तो यहाँ पे ये रूट टू और यहाँ पे फोर एलसीएम आएगा तो फोर एक्स प्लस थ्री आ गया, और ये जो फोर आया एलसीएम में ये टू से मल्टीप्लाई होकर यहाँ एट लिखा जाएगा। यहाँ बात कर लें तो अंडर रूट के अंदर क्या है, x square plus three by two x plus two plus, यहाँ बात करें तो स्क्वायर से रूट हट गया भाई, ठीक है। आ, आप ये ना हटाएं क्योंकि फोर का स्क्वायर है तो आप ये रूट ही रख लें अभी फिलहाल, ठीक है। इसको सोल्व करेंगे आप तो क्या लिखेंगे, देखो रूट ट्वेंटी थ्री है, इसका स्क्वायर है तो ये कितना होगा ट्वेंटी थ्री, और चार का स्क्वायर सिक्सटीन, और दो नीचे मल्टीप्लाई और है तो ये twenty three by thirty two आएगा भाई, twenty three by thirty two आएगा।
ठीक है, लिख दिया हमने। इसको अगर आप और लिखना चाहें तो और भी लिख सकते हैं। थर्टी टू को देखो, थर्टी टू का मतलब दो से आप डिवाइड करें तो दो से सोलह, दो आठ सोलह, दो चौक आठ, दो दूनी चार, एक दो, ये दो पेयर तो बन गए, यानी कि दो दूनी चार और रूट दो, चार रूट दो लिख सकते हैं ना आप इसको थर्टी टू को। मैं लिख देता हूं इसको four root two, four root two. और लॉग ऑफ यहां की अगर बात कर ली जाए तो देखो इसका <clears throat> जो है आ, आप फोर एलसीएम ले सकते हैं भाई, इसका इन दोनों का, इसका इन दोनों का क्या कर सकते हैं, फोर एलसीएम ले सकते हैं। देखो जितना आप कर सकते हैं क्वेश्चन को उतना आपने करना है भाई, ठीक है। आप अगर यहाँ ऐसा ही रखना चाहते हैं तो ऐसा भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है भाई। X plus three by four plus under root में x square plus three by two x plus two, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे अगर हम देखें तो देखो आप प्लस सी ऐसा लिख दिया हमने। इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो रूट टू को भाई अंदर मल्टीप्लाई करें, इस सारे से भी और इस सारे से भी, ठीक है। आप पहले यहाँ तक नोट कर लेंगे, ये रफली मैंने आपको बताया भाई, पहले यहाँ तक आप नोट कर लीजिए, फिर इससे आगे का स्टेप हम आपको बताते हैं। इससे आगे देखते हैं भाई, आपने नोट कर लिया होगा यहाँ तक वीडियो रोक के। अब आगे देखो, इससे आगे इज इक्वल टू यहाँ पे <clears throat> root two root two four x plus three upon eight, ठीक है। इसको अगर करें थोड़ा सा तो क्या कर लेंगे हम, देखो आप चाहें तो रूट टू को मल्टीप्लाई यहाँ करके अंदर और इससे भी करके आप छोड़ सकते हैं भाई। आपके बुक में आंसर मिलाने की अगर हम बात कर लें, एलिमेंट वाले ने अपने अकॉर्डिंग अपना आंसर दिया है, उसने ये जो फोर रूट टू हमने लिख लिया था इसको थर्टी टू ही लिख रखा है। क्या लिख रखा है, थर्टी टू। देखो हमने रूट ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर करेंगे ट्वेंटी थ्री आएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटी, सिक्सटीन आएगा और सिक्सटीन को टू से करेंगे तो यहाँ थर्टी टू ही लिख रखा है। वैसे देखा जाए तो इस रूट टू से जो बाहर रूट टू है ये कटने वाला है, है ना। तो आप कैसे भी लिख सकते हैं, यह एलिमेंट वाले ने अपने अकॉर्डिंग लिखा है तो इसमें कोई गलती नहीं मानी जाएगी आपकी, ठीक है। आप अगर आंसर मिलाने की बात करें तो यहाँ थर्टी टू लिख लेंगे, एग्जाम में आपके पास आंसर थोड़ी रहेंगे। डिफरेंशिएशन और Integration में जितना आप कर सकते हैं उतना आपने करके आना है। ये कर लिया भाई हमने, कोई बात नहीं। अब आगे देखें तो अब क्या करना है, ये जो दिख रहा है इसमें हम एलसीएम ले लें तो यहाँ कुछ भी नहीं तो वन है, यहाँ भी वन है, तो टू एलसीएम आ जाएगा भाई इसका। अंडर रूट में चल रही है ये सारी कहानी। अब टू आ जाएगा तो यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर बन जाएगा प्लस थ्री एक्स और यहाँ पे प्लस फोर बन जाएगा, क्लियर। प्लस यहाँ twenty three by thirty two चल रहा है और लॉग ऑफ Log of x plus three by four plus, और ये सेम, ये सेम लिख देता हूं भाई मैं, क्या है अंडर रूट में अपना लिखा है x square plus three by two x plus two लिखा है प्लस सी। इसे आगे और करें तो ये रूट इन दोनों पे है, इस पे भी है और ये रूट इस पे भी है भाई, ये रूट इस पे भी है और इस दो पे भी है, है कि नहीं, दोनों पे है। तो अब रूट टू को इसको अंदर ले जाओ तो क्या हो जाएगा four x plus three by eight, इस रूट टू से ये रूट टू कट जाएगा भाई, यहाँ क्या बच गया under root of two x square plus three x plus four plus ये रूट टू इससे मल्टीप्लाई होके twenty three root two by thirty two लिखेंगे, log of x plus three by four plus under root में x square plus three by two x plus two plus c. यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। ये आंसर मिलाने वाली बात है भाई, मैं सीधी आपको सच बात बताऊं तो यहाँ पे देखें तो ये रूट टू देखो कटता भी नजर आ रहा था अपने को, इसको अगर हम फोर, हमने क्या लिखा था इसको फोर रूट टू, तो ये रूट टू से रूट टू कटता नजर आ रहा था, है ना। फोर रूट टू का स्क्वायर अगर आप करेंगे, फोर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो चार चौक सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, थर्टी टू को आप फोर रूट टू लिख सकते हैं। और बाहर से जो रूट टू आया है उस रूट टू से ये जो आप नीचे लिखते वो कट जाता है ना, वैसे भी कर सकते थे आप। ये आंसर हो जाएगा भाई, आप यहाँ इसके बाद यहाँ से नोट कर लेंगे। ये था आपका फोर्थ पार्ट। अब इसका फिफ्थ पार्ट देखेंगे भाई, Integration करना है under root of eight plus two x minus x square d x का। तो देखिए ये अंडर रूट के नीचे क्या है, क्वाड्रेटिक फॉर्म है, है ना। तो क्या करना है, वही काम करेंगे हम। सबसे पहले क्या कर लेंगे, इसमें से माइनस कॉमन ले ले भाई। देखो I is equal to under root के अंदर ही लेना है, बाहर नहीं निकालना है। तो ये प्लस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का टू एक्स और एट भी माइनस का हो जाएगा। अब देखें तो यहाँ पे <clears throat> जो एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, टू है, टू का हाफ करेंगे हम, है ना, यही करते हैं हम, हाफ का स्क्वायर कर देंगे वो ऐड कर देंगे, टू का हाफ क्या होगा वन, वन का स्क्वायर ऐड कर देंगे और वन का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर देंगे और ब्रैकेट को कर दे बंद डी एक्स। अब यहाँ पे बात करें तो अंडर रूट ऑफ माइनस, यहाँ a plus b i a minus b के होल स्क्वायर में क्या बनेगा, यहाँ देखो आप भाई, अगर इसका साइन माइनस का है, इनको नहीं देखना है, इसको देखना है क्योंकि इसको ही दूसरे वे में लिख रहे हैं, तो x माइनस वन का होल स्क्वायर बनेगा भाई। भाई ए स्क्वायर क्या क्या कवर हो गया, प्लस बी स्क्वायर, गलती से इसको टिक ना कर ले माइनस को देख के, माइनस दो ए बी तो माइनस का टू एक्स आ जाएगा, यहाँ से माइनस का एट और माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन, माइनस का नाइन हो गया भाई, ब्रैकेट को कर दे बंद डी एक्स। अब ये जो माइनस दिख रहा है आपको, इसको हम क्या करते हैं, अंदर लेके जाते हैं, तो अंदर लेके जाएंगे तो क्या बनेगा, देखो under root of minus minus हो गया प्लस का nine minus x minus one का होल स्क्वायर डी एक्स। अब यहां बात की जाए तो इस नाइन को लिख ले क्या, थ्री का square minus x minus one का होल स्क्वायर डी एक्स, ठीक है।
अब <clears throat> करते हैं भाई इसको, देखो ये under root of a square minus x square का फॉर्मूला बन जाएगा। तो क्या होता है वो फॉर्मूला, देखो यहाँ पे आप लिख भी देंगे, since integration of under root of a square minus x square formula जो है वो क्या होता है, एक्स बाई टू, और ये सेम सेम मतलब a square minus x square, ठीक है, plus a square by two और sine inverse x by a plus c, यही होता है भाई फॉर्मूला। आपने इसके साइड में जरूर लिख देना है, ठीक है। अब ए का काम यहाँ थ्री कर रहा है और एक्स का काम एक्स माइनस वन कर रहा है, तो लगा दे फॉर्मूला एक्स बाई टू यानी x minus one by two, फिर अंडर रूट में सेम, अंडर रूट में ये पूरा चिपका देंगे। अब एक बात देखो, इसको सोल्व करोगे इससे बेटर है आप ये लिखें, इससे भी बेटर ये लिखें, और इससे बेटर ये, और इससे बेटर ये। देखो यहीं से तो कहानी चली थी भाई, ये सब चीज करते लाए थे, इसमें अंडर रूट से बाहर तो कुछ लेके ही नहीं गए, तो आप डायरेक्ट यही लिख दें eight plus two x minus x square लिख दिया भाई। आगे क्या है, plus a square by two, plus a square by two, तो ए का काम थ्री कर रहा है, थ्री का स्क्वायर कितना बढ़ेगा nine by two, sine inverse x by a, x का काम एक्स माइनस वन कर रहा है बाई ए मतलब थ्री प्लस सी। अब देखो ज्यादा से ज्यादा हम इतना ही इसको कर सकते थे, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। ये था आपका फिफ्थ पार्ट, आप नोट कर लेंगे भाई। अब इसका लास्ट पार्ट देखेंगे भाई, integration of under root ten minus four x plus four x square d x का करना है। तो कैसे करेंगे, नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है वही फॉर्म है। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो <clears throat> फोर दिख रहा है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट उसको यूनिटी बनाना पड़ेगा। देखो इसको हम आगे पीछे लिख ले पहले, तो कोई फर्क नहीं पड़ता इसको आगे पीछे लिखने में, four x square minus four x plus ten, तो यहाँ माइनस का तो है नहीं कि माइनस का फोर है भाई, माइनस कॉमन लिया जाए। सबसे पहला काम फोर को हटाना, फोर कैसे हटेगा, फोर को कॉमन ले ले, या फिर आप ये बोले कि फोर से इसको कर ले डिवाइड, अंडर रूट बड़ा कर लें, क्योंकि जो फोर से डिवाइड करेंगे वो अंडर रूट के अंदर ही रहेगा। अब डिवाइड किया है तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा भाई, ठीक है। या आप ये बोल सकते थे कि फोर को कॉमन ले ले, एक ही बात है। यहाँ पे देखें तो फोर ये अंडर रूट के नीचे है तो टू बन के बाहर आ जाएगा। ये यहाँ बात कर ली जाए तो फोर इसके नीचे है तो एक्स स्क्वायर बन जाएगा, ये फोर इसके नीचे है तो एक्स बन जाएगा, और इसके नीचे है तो प्लस टेन बाई फोर, ठीक है, बन गया भाई डी एक्स। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करके लिख दे तो दो पाँच दस और दो दूनी चार, फाइव बाई टू हो गया। अब इसको आगे देखते हैं, देखो हमें क्या करना है। अब ये जो दिख रहा है अपने को, इसके अंदर एक्स स्क्वायर, एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, वन है भाई, प्लस और माइनस तो बाद में देख लेंगे हम, वन है, वन का हाफ करेंगे तो हाफ ही आएगा। हाफ का स्क्वायर आपने, ये फाइव बाई टू है भाई, यहाँ फाइव बाई टू हो गया था ना, हाफ का स्क्वायर आपने ऐड कर देना है और हाफ का स्क्वायर ही आपने सब्ट्रैक्ट कर देना है डी एक्स। क्लियर। अब क्या होगा, ट्वाइस ऑफ यहाँ पे अंडर रूट में यहाँ बात करें तो फॉर्मूला बनेगा ए माइनस बी की होल स्क्वायर। क्यों कह रहे हैं हम ये बात, क्योंकि x किसका है, माइनस का, तो a का काम यहाँ कौन करेगा, x, और b का काम जिसका स्क्वायर किया है। हो गया भाई, इससे क्या क्या कवर हो गया, x square plus one by two का स्क्वायर और दो ए बी करेंगे तो माइनस का x आ जाएगा, बच गया अपना फाइव बाई टू और माइनस का देखो फाइव बाई टू बच गया और माइनस का वन बाई फोर आ जाएगा। यहाँ से आप एलसीएम लें तो दो दूनी चार, पांच दूनी दस, ये नाइन बाई फोर आ जाएगा। कितना आएगा, नाइन बाई फोर आएगा, नाइन बाई फोर, ठीक है भाई, डी एक्स। अब हमें तो ये फॉर्म बनानी है फॉर्मूले के रूप में, तो x square plus a square का फॉर्मूला बनने वाला है, तो इसको स्क्वायर के रूप में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे भाई, is equal to twice of under root x minus one by two का होल स्क्वायर प्लस ये थ्री बाई टू का होल स्क्वायर लिख दें भाई, ठीक है, लिख सकते हैं ना। अब फॉर्मूला बन गया ये x square plus a square का अंडर रूट में क्या है, देखो टू ओवरऑल बाहर है तो ब्रैकेट शुरू कर ले भाई, क्या होगा x by two, x by two मतलब x minus one by two के अपोन में टू हो गया, और ये पूरा सेम अंडर रूट में ये सारा सेम, यही लिखना है ना। अब एक बात देखें, ये देखो इसको अगर आप पूरे को चिपकाएंगे, ये टू तो बाहर है, है ना, ये यहां तक की अगर बात कर लें तो ये जो आया है इसी से आया है, ये इससे आया है सारे से, और ये किससे, यहां से आया है, यहां तक तो यही बात है ना भाई। तो इसको ये लिख देता हूं क्या, x square minus x plus five by two, ये लिख दूं, क्लियर है। अब आगे देखते हैं, plus a square by two, a square, a square मतलब देखो ए क्या है, थ्री बाई टू है ना, तो इसका स्क्वायर यानी नाइन बाई फोर हो जाएगा, a square by two, two कर दिया। फिर क्या होगा, लॉग ऑफ एक्स, एक्स का मतलब एक्स का काम कौन कर रहा है, x minus one by two plus under root में ये सेम और ये सेम, तो इसका मतलब ये जैसे ये लिखा हमने अभी ये है ना, ये नहीं लिख देना है भैया आपने, क्योंकि इसमें देखो दो बाहर ले चुके हैं ना हम, तो यहां तक की बात करेंगे, दो देखो यहाँ दो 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 सब में बाहर है, तो ये हमने पूरा चिपका है, इसका मतलब यहां से आया था, ये यहां से, ये यहां से, तो ये लिखना है अंडर रूट में एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और प्लस फाइव बाई टू लिख दिया, प्लस सी। क्लियर है भाई। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे, ये टू जो दिख रहा है ये ब्रैकेट बंद कर दें, इसको अंदर लेके जाएंगे हम, ठीक है। आप पहले यहां तक नोट कर लेंगे, इसके बाद हम आगे करवाते हैं इसको। अब इससे आगे देखेंगे भाई, देखो यहाँ आने के बाद क्वेश्चन में आपके काफी आंसर हो सकते हैं भाई, सबका अपना अपना आंसर हो सकता है, एलिमेंट का अपना एक आंसर है, आपके भी एक से ज्यादा आंसर हो सकते हैं। कैसे, देखो मैं आपको बता दूं, आप टू को अंदर लेके जाएंगे, इस टू से टू को काट देंगे, मैं अलग अलग आंसर बता देता हूं आपको। देखो यहाँ पे अगर मैंने टू को अंदर लेके गया तो इस टू से टू कट जाएगा, यहाँ क्या आ जाएगा भाई x minus one by two बाहर, और अंडर रूट के अंदर क्या है x square minus x plus five by two plus, अब ये टू यहां भी जाएगा तो इस टू से ये टू कट जाएगा, यानी नाइन बाई फोर रहेगा यहाँ, nine by four log of x minus one by two plus under root of x square minus x plus five by two, ठीक है, प्लस सी। एक तो ये आंसर हो सकता है आपका, ठीक है। या दूसरा क्या सोच सकते थे आप, आप ये भी सोच सकते थे कि इसका क्यों ना एलसीएम ले ले, ले लिया जाए, टू एलसीएम ले लें तो क्या बन जाएगा, यहाँ पे अगर हम बात कर लें तो क्या बनेगा भाई, यहाँ कुछ भी नहीं तो वन है, तो ये टू एलसीएम लेंगे यहाँ तो यहाँ टू एक्स माइनस वन बन जाएगा, और <clears throat> यहाँ पे दो ये देखो नीचे है, इस दो से ये दो कट गया, इस दो से ये दो तो कट गया, ठीक है, और यहाँ क्या बन गया two x minus one by two, ये दो तो हट चुका है ना, और यहाँ अंडर रूट में ये आप सेम लिख दें x square minus x plus five by two, ठीक है, प्लस नाइन, यहाँ पे क्या है नाइन बाई फोर है ना भाई, तो नाइन बाई फोर, टू से तो टू कट जाएगा, नाइन बाई फोर, और ये एज इट इज आप लिख देंगे log of x minus one by two plus under root of x square minus x plus five by two plus c, ये भी आंसर हो सकता है। और अगर हम बात कर लें तो देखो यहाँ पे अगर हम बात करें, देखो आप ये भी छोड़ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आपके बुक के आंसर की, तो एक बात ध्यान दे भाई, यहां से अब हम बात करते हैं और <clears throat> बुक में क्या आंसर दिया है उसकी बात कर लेते हैं। यहां आपका टू लिखा है, ये जो टू है इसको इससे काटना नहीं है आपने, इसको इससे कैंसिल नहीं करना है आपने। ऊपर वाले का तो एलसीएम ले लें, आप ऊपर वाले का एलसीएम ले लेंगे तो टू आ जाएगा, यहाँ टू एक्स माइनस वन आ जाएगा। ये टू जो है इस टू से क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है इस वाले टू को, जो ऊपर वाला टू आएगा उसको इस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर बन जाएगा। अब बात कर रहे हैं ये टू नहीं काटना है तो क्या करना है भाई, इस टू को हम किससे लाए थे, इस जो अंडर रूट था उसमें हम यहाँ क्या था फोर से डिवाइड किया था शुरू में हमने इसको, और फोर से अंडर रूट के अंदर ही मल्टीप्लाई किया था, जो मल्टीप्लाई किया था उसको हम टू करके बाहर लेके आए थे। तो इसको वापस अगर मैं लेके जा रहा हूं तो इस अंडर रूट में अगर वापस ले जाऊं तो यहाँ क्या बन जाएगा, अंडर रूट के अंदर दो चार बन के अंदर जाएगा ना, तो यहाँ फोर एक्स स्क्वायर बन जाएगा माइनस फोर एक्स बन जाएगा प्लस, और यहाँ कितना आ जाएगा, अगर चार जाएगा इन टू में तो दो दूनी चार, पांच दूनी दस आ जाएगा। क्लियर है भाई, ये जो दो था चार बन के इस अंडर रूट के अंदर ले गए हम, क्लियर। प्लस यहाँ पे हम नाइन बाई फोर है, टू से टू कट गया, यहाँ काट दो भाई टू से two, nine by four log of अब इसकी बात कर ली जाए तो एलसीएम ले लेते हैं हम, इसका एलसीएम देखो, इसका एलसीएम लेंगे आप तो क्या आ जाएगा भैया आपका टू एलसीएम आएगा, तो यहाँ टू एक्स माइनस वन हो गया, प्लस इसका भी आप एलसीएम ले लो, इसका एलसीएम लेंगे कुछ भी नहीं तो वन है, ये टू एलसीएम आएगा अंडर रूट के अंदर, तो यहाँ two x square minus x sorry two x square minus का टू एक्स आ जाएगा भाई, और प्लस का फाइव आ जाएगा, प्लस सी। इसको और सिंप्लीफाई करें हम तो क्या लिख सकते हैं, देखो two x minus one by four, ठीक है, और ये अंडर रूट में क्या चल रहा है, four x square minus x plus ten plus nine by four log of, यहाँ पे इसका एलसीएम ले लेते हैं हम, तो रूट टू है, ये टू है, तो इसका एलसीएम क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा पूरे का, तो ये टू है तो ये तो एज इट इज आएगा टू एक्स माइनस वन, और ये क्या आ जाएगा भाई, इसको रूट टू आएगा, यहाँ पे रूट टू इससे मल्टीप्लाई होगा, देखो यहाँ आ जाएगा इसका रूट टू इंटू में आ जाएगा इसके two x square minus two x plus five के, ये टू एक्स स्क्वेयर है भाई यहाँ, ठीक है, प्लस सी। इसे और आगे बात करें तो इस टू को आप अंदर लेके जाएं तो two x minus one by four under root of four x square minus x plus ten plus nine by four log of यहाँ पे टू एक्स माइनस वन प्लस इस रूट टू को हम एक अंडर रूट के नीचे लिख सकते हैं ना, इन दोनों को, इन दोनों को एक अंडर रूट के नीचे लिख सकते हैं, two into two x square minus two x plus five, ऐसे लिख सकते हैं भाई, ये रूट इस रूट टू पे भी है और ये रूट इस सारे पे भी है, लिख सकते हैं ना ऐसा। अपॉन में क्या चल रहा है इसके, टू चल रहा है प्लस सी। यहां बात कर ली जाए तो अब क्या हो जाएगा, देखो two x minus one by four, इसको आप एक दूसरे वे में लिखें तो क्या इसको ऐसे लिख दूं, four x square minus x plus nine और प्लस का वन, टेन को मैंने दो तरह से तोड़ के लिख दिया, ठीक है, नाइन और वन में, plus nine by four log of, यहाँ पे देखो log of two x minus one plus, यहां बात करें इसके अंदर तो फोर एक्स स्क्वेयर माइनस का फोर एक्स और पांच दूनी दस, वही ये का यही बन गया ना भाई जो यहाँ बन रहा था, तो इसको भी हम एक दूसरे वे में लिख देते हैं। अब हाथ के हाथ यहाँ पे नाइन प्लस वन लिख दूं मैं इसको, ठीक है, और इसके पूरे के अपॉन में क्या चल रहा है, टू चल रहा है प्लस सी। अब यहाँ पे बात करें तो इसको आप क्या लिख देंगे, देखो two x minus one minus one by four, ठीक है, अंडर रूट के अंदर ये जो दिख रहा है यहां से लेके और यहां तक, इसको मैं टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, देखो यहाँ पे अगर हम बात करें तो टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर अगर लिखते हैं तो क्या कवर होगा, ये कवर होगा प्लस वन, ये कवर होगा और ये माइनस एक्स प्लस का नाइन रह गया भाई, प्लस का नाइन ये साइड में लिख दो आप, ठीक है, plus nine by four log of और ये two x minus one Two x minus one plus यहाँ भी जैसे इसको लिखा है अंडर रूट के अंदर क्या टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है ये और प्लस का नाइन है, ठीक है। एक दूसरे वे में दूसरे तरीके में लिख दिया इसको, नीचे इसको मिटा देता हूं भाई मैं, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखें तो देखो इसके अपॉन में टू चल रहा है भाई, इसके अपॉन में क्या चल रहा है, टू चल रहा है ना, तो log m by n, log m minus log n होता है, तो माइनस माइन ये आप करेंगे देखो तो नाइन बाई फोर के साथ में क्या आएगा आपका नाइन बाई फोर, देखो ये नाइन बाई फोर बीच अगर हम बात कर लें ये है, यहाँ ब्रैकेट लगा लेता हूं मैं, लगा ली ब्रैकेट, लॉग एम लिख दिया मैंने माइनस लॉग एन यानी कि माइनस लॉग टू लिखेंगे प्लस सी। इससे अगले स्टेप में हम बात करें तो ये सारा एज इट इज लिख देंगे भाई हम, क्या two x minus one by four under root of two x minus one का whole square plus nine plus nine by four और log of two x minus one plus under root of two x minus one का होल स्क्वायर प्लस नाइन, और यहाँ पे अगर हम बात कर लें तो इसको मोड़ को कर दें आप बंद, और ये लॉग टू कहाँ गया भाई ये, और नाइन बाई फोर मल्टीप्लाई होके माइनस का नाइन बाई फोर लॉग टू आया, ये क्या है कांस्टेंट है, वो इस सी में ही समाहित हो जाएगा, इसको कांस्टेंट जो है एक ही बार लिखा जाता है, तो प्लस का इस सी लिख दें आप, सी को थोड़ा डार्क कर दें, ठीक है, दोनों मिल गए हैं ना आप, ये हो जाएगा आपका इसका आंसर। देखो ये कुछ भी नहीं, बस आंसर मिलाने वाली बात थी। अगर आप ये नहीं भी करना चाहते, ये नहीं भी करना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इनमें से कोई भी आंसर रख लेंगे भाई, चाहे ये रख लेना चाहे ये रख लेना, ठीक है। और ये रखना चाहें, ये एक बुक का आंसर मिलाने वाली बात थी बस, और कुछ नहीं। डिफरेंशिएशन और Integration में हमें जितना हम सोल्व कर सकते हैं उतना अपने को करना होता है बस। तो आप यहाँ पे भी छोड़ देते तो कोई नंबर नहीं कटता आपका, ठीक है। इससे पहले के क्वेश्चंस हमने देखे थे, उनमें ये देखो ये यहाँ पे हमने ऐसे कैसे छोड़ा था, अब इसके अंदर ये सब चीज़ करनी पड़ेगी, आंसर मिलाने के लिए हैं ये सब चीज़ें और कुछ भी नहीं, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स ये था आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। अगर आपको वीडियो समझ आ रही है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने फ्रेंड सर्कल में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching my video.